हेलो दोस्तों, मैं हूं सुदेश और आप सभी का Sudeshkirasoi चैनल में बहुत बहुत स्वागत। तो आज है मटर आलू की सब्जी हलवाई स्टाइल में, बिल्कुल आसान और सिंपल तरीके से, बिना video को स्किप किए एंड तक देखिए और इस तरीके से सब्जी आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। तो इस मज़ेदार सब्जी को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने सबसे पहले आलू छोले हैं। यहाँ पर तीन आलू हैं मीडियम साइज़ के, इनको छोल कर काट लेंगे इनको। तो मैंने इनको इस तरीके से काटा है लंबे करके। तो आलूओं को काट कर इनको छोड़ देंगे पानी में ताकि आलू हैं काले ना पड़े। तो आलू छोलकर मैंने पानी में डाल दिए हैं काट कर। तो आलूओं को रख देते हैं तब तक हम यहाँ पर देखिए मैंने एक कढ़ाई ली है और इसमें डाला है तेल। आप जो भी तेल यूज करते हैं वही डाल लें। यहाँ पर मैंने सरसों का तेल डाला है और सबसे पहले आलूओं को फ्राई कर लेंगे। हल्का सा तेल में डाला है मैंने और इसके ऊपर एक सुनहरे से कलर की परत आ जाती है, सेम वैसे ही आलूओं को पकने देना है। यहाँ पर आलूओं को बिल्कुल भी नहीं पकाना है, बस हल्का सा ही पकाना है। और तब तक आलू हमारे पक रहे हैं। यहाँ पर देखिए एक मिक्सर जार लिया, इसमें मैंने दो पिंच अदरक डाला है, लहसुन की कली डाल दी है दस से बारह और तीन से चार हरी मिर्ची हैं और प्याज है तीन मीडियम साइज़ के। तो इन तो मैंने इन मसालों का एक पेस्ट बना लिया है और आलू हैं जो हल्के से सुनहरे कलर में आ गए हैं। तो इनको निकाल लेंगे एक प्लेट के अंदर। ये देखिए ऊपर हल्की सी गोल्डन सी गोल्डन सा कलर आ गया इनके ऊपर। बस इनको इतना ही पकने देना, बिल्कुल नहीं पकाएंगे इनको। और मैं बिल्कुल हलवाई स्टाइल में ही सब्जी बना रही हूँ। आप video को बिना स्किप किए एंड तक ज़रूर देखें और एक एक चीज़ फॉलो करें। आपकी सब्जी है जो बिल्कुल हलवाई स्टाइल में बनेगी, जैसे शादियों में होती है सब्जी मटर आलू की, सेम वैसे ही बनेगी। सेम उसी कढ़ाई में मैंने थोड़ा सा तेल और डाला है। अब डाल देंगे इसके अंदर खड़े मसाले। यहाँ पर मैंने काली मिर्च और दो से तीन लौंग डाली है, आप चाहे तो और खड़े मसाले भी डाल सकते हैं, पर मैंने नहीं डाले। आधा चम्मच है जो जीरा डाल दिया और जो हमने प्याज लहसुन अदरक का पेस्ट बनाया था वो डाल दिया है इसके अंदर।
अब इनको पकाएंगे चार से पाँच मिनट के लिए, तब तक ये सुनहरे से कलर में ना आ जाए, अच्छी सी खुशबू ना आने लगे लहसुन लहसुन प्याज की, तब तक इनको पकाएंगे। और इसमें डाला है बिल्कुल थोड़ा सा पानी, जो मिक्सर जार में लगे हुए थे मसाले उन्हीं को। और उसी जार में मैंने दो टमाटर लिए, इनकी भी प्यूरी बना लेते हैं, तब तक ये हमारे मसाले हैं जो पक रहे हैं। यहाँ पर देखिए प्याज और लहसुन है जो अच्छे से पक गए हैं। अब डाल देंगे इसके अंदर ये टमाटर की प्यूरी। टमाटर की प्यूरी डालने के बाद नमक है जो स्वाद के अनुसार जितना भी आपको नमक चाहिए यहीं पर डाल देना है। नमक डालने से टमाटर है जो अच्छे से पक जाते हैं जल्दी से। तो मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाला है और डाल देंगे इसके अंदर नमक और इसे भी चार से पाँच मिनट के लिए पकने देंगे लो फ्लेम पे, तब तक ये ऑयल ना छोड़ने लगे मसाले। तो इस सब्जी में जो ये मसाले हैं जो इनको ही अच्छे से पकने देना, तभी है जो आपकी सब्जी का टेस्ट अच्छे से आएगा। जल्दबाजी नहीं करनी है, लो फ्लेम पे इनको अच्छे से पकने देना है। ये देखिए आप देख सकते हैं इस तरीके से इन्हें चार से पाँच मिनट तक पकने देना है। अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लग रहा है तो नीचे लाइक का बटन है, उसे लाइक करना वीडियो को और चैनल को सब्सक्राइब भी करें। और ये देखिए मसाले हमारे काफ़ी थिक हो गए हैं, अच्छे से पक गए हैं। अब डाल देंगे इसके अंदर मसाले। तो यहाँ पर हाफ टी स्पून है मैंने कसी कश्मीरी लाल मिर्च डाली है, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और हाफ टी स्पून है धनिया पाउडर। और यहाँ पर देखिए तीखी वाली है जो एक चौथाई भाग डाला है। मिर्च मैंने ज़्यादा नहीं डाली है क्योंकि हरी मिर्ची डाली है मैंने इसके अंदर तीन से चार। तो तीखा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब ये सूखे मसाले हैं, इनके अंदर डालेंगे थोड़ा सा पानी ताकि ये सूखे मसाले जले ना। और पानी डालने के बाद है जो इनको दो मिनट के लिए अच्छे से पकने देंगे लो फ्लेम पे। ऑयल है अपने आप ही ऊपर आ जाएगा, आपको पता चल जाएगा कि मसाले अच्छे से पक गए हैं। अब डाल देंगे इसके अंदर मटर। तो ये मटर हैं जो पहले इन मटर को पकाएंगे दो से तीन मिनट के लिए। आलू तो हमारे आधे पक ही गए थे, आलू को हम बाद में डालेंगे। तो इन मटरों को मैं यहाँ पकने दूंगी दो मिनट के लिए। थोड़ा सा पानी मैंने ऐड कर दिया इसके अंदर, सिर्फ दो मिनट के लिए पकाएंगे। और यहाँ पर हींग डालना भूल गई थी मैं, तो अब डाली है मैंने हींग। हींग से भी काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है सब्जी में, तो आप हींग हो तो ज़रूर डालिए। और इन्हें दो से तीन मिनट के लिए पकने देंगे मटर को।
तो दो मिनट हो गए हैं करीब। अब डाल देंगे आलू। तो इस तरीके से आप सब्ज़ी बना रहे हैं तो कम टाइम में ही बनकर तैयार हो जाती है, क्योंकि हमारे मटर भी आधे पक गए हैं, आलू भी आधे पके हुए हैं और अब इस सब्ज़ी को बनने में करीब आठ से दस मिनट ही लगेंगे। तो अब डाल देंगे इसके अंदर पानी। तो यहाँ पर पानी है जो मैंने दो छोटे गिलास के करीब डाले हैं, दो पा, गिलास पानी के। तो अब इसे अच्छे से चला लेंगे, सब्ज़ी को मिक्स कर लेंगे। तो इसमें करीब मैंने दो गिलास ही पानी डाले हैं और अब इसको मैं ढक कर रख देती हूँ करीब पाँच से मिनट, पाँच मिनट के लिए फुल फ्लेम पे और फिर गैस का फ्लेम है जो मीडियम कर देंगे। यहाँ पर करीब पाँच मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं सब्ज़ी है जो, सब्ज़ी की ग्रेवी है कितनी काफ़ी अच्छी बनी है। तो अब इसे लो फ्लेम पे पकाऊंगी मैं करीब दो से तीन मिनट के लिए। आलू थोड़े से हल्के से कच्चे लग रहे हैं मुझे। तो दो मिनट बाद है जो सब्जी हमारी एकदम अच्छे से बनकर तैयार हो गई है और आप देख सकते हैं सब्जी का कलर और देखने से ही कितनी मज़ेदार लग रही है ये। तो आप एक बार इस सब्जी को इस तरीके से ज़रूर ट्राई करें। आप इसमें हलवाई वाली ट्रिक यूज करते हैं। यहाँ पर मैंने कश्मीरी मेथी डाली है हाथों से क्रश करके और गरम मसाला डाल दिया है हाफ टी स्पून और इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद डाल देंगे हरा धनिया पत्ती, क्योंकि हमारी सब्जी एकदम से तैयार है और गैस का फ्लेम है जो मैंने मीडियम रखा है अभी। तो यहाँ पर हरा धनिया पत्ती डाल दिया मैंने और गैस का फ्लेम है जो कर देंगे बंद और सब्जी हमारी एकदम से बनकर तैयार है। तो आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना और कमेंट बॉक्स में ज़रूर एक छोटा सा मैसेज करना, कमेंट करना कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो और अच्छे अच्छे वीडियोज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, जय भारत।